मेरी हिंदी कविता अंकुश। जन्म जन्म के ये रिश्ते एक पल में कैसे टूट गए? हमने क्या अपराध किया था जो हमसे तुम रूठ गए? कहाँ गई वो हँसी खनकती, कहाँ गई चंचल मुस्कान? तुम ही तो मेरा जीवन थे, तुम ही थे मेरी पहचान। तुमसे हमने धोखा खाया, तुमसे ही हम छले गए। बीच राह में हमें छोड़कर तुम दुनिया से चले गए। हमको ये एहसास नहीं था तुम हमें छोड़ के जाओगे। हमको ये विश्वास नहीं था तुम रिश्ता तोड़ के जाओगे। तनिक भी सुध हमको होती, परिवार सहित हम भी आते। ईश्वर से विनती करते, हम अपनी झोली फैलाते। काश तुम्हें हम स्वर्ग लोक से इस दुनिया में ला पाते। सच कहता हूँ प्रिय अंकुश, हम भी पीछे पीछे आते। जैसे भी संभव होता हम तुमको वहाँ मना लेते। अनुनय और विनय करके हम अपना तुम्हें बना लेते। तुम्हें नहीं ला पाते तो दुनिया में आग लगा देते। मेरा बस चलता तो यम को मिट्टी में आज मिला देते। अब बिना तुम्हारे दुनिया में हमको जीने की आस नहीं। हम रोएँ तो कैसे रोएँ, आँसू भी मेरे पास नहीं। तुम ही बताओ शेष ज़िंदगी अब कैसे हम झेलेंगे। तुम्हें बताओ कैसे हम रंगों की होली खेलेंगे। रक्षाबंधन का उत्सव भी धीरे धीरे आएगा। तुम्हें बताओ चौथी राखी आखिर कौन बंधाएगा। हे यम, हमें बताओ क्या तुम अपना फ़र्ज़ निभा पाए? सबल जनों को मृत्युलोक से कब लेकर तुम आ पाए? सावित्री के प्रश्नों का कब जवाब तुम दे पाए? सत्यवान को छोड़ स्वर्ग में उल्टे पाँव चले आए। पितामह ने जब तक चाहा सरसैया पर पड़े रहे, तुमसे कितने लेने आए उनके पीछे खड़े रहे। कब और कहाँ तुम उनका बाल बांका कर पाए थे? प्राणों की तो बात छोड़ दो, उनका क्या हर पाए थे? यक्ष के प्रश्नों का जवाब धर्मराज देकर आए। चारों अनुजों के साथ साथ खुद सकुशल वापस आए। तब कहाँ गई थी शक्ति तुम्हारी, कहाँ गया था तेरा जोश? मेरे अंकुश को लेने तुम चले आए होकर खामोश। कहाँ छुपाया मेरा अंकुश, कुछ तो हमें बता देते। आखिर तुम क्यों उसे ले गए, इतना हमें बता देते। यदि कुछ नहीं बताना था तो तुम हमसे मिलकर जाते। सुत संताप किसे कहते हैं, हम तुमको कुछ बतलाते। कितनों के सुत तूने छीने, खुद होगा तुझको याद नहीं। मुझको तो ऐसा लगता है शायद तेरे औलाद नहीं। क्रूर और निर्दयी लोग प्रायः जल्लाद ही होते हैं। हे यम, तुझसे लोग यहाँ बेऔलाद ही होते हैं, बेऔलाद।